हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Deled first semester 2022 के लिए एग्ज़ाम कब होंगे। जिन्होंने 2021 में एडमिशन लिया है उनके एग्ज़ाम 2022 में होने वाले हैं, और क्या विद्यार्थी प्रमोट होंगे, और अब तैयारी आपको किस तरह से करनी है, बुक से करनी है या सीरीज से करनी है, और बेस्ट तरीका क्या है एग्ज़ाम में स्कोर करने का, किस तरह से आपको अच्छे नंबर लेकर आने हैं। तो इन तीनों पॉइंट पर हम डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा है Deled first semester का एग्ज़ाम आखिर कब होंगे। तो ये पॉइंट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टूडेंट्स जो है तैयारी नहीं करना चाह रहे हैं। वो सोचते हैं कि जब हमारे एग्ज़ाम आएंगे उससे दो चार दिन पहले हम तैयारी करेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं ये तरीका बिल्कुल गलत है। अगर आपको अच्छे नंबर लेकर आने हैं, कुछ सीखना है यूपी टेट सुपर टेट के लिए, तो आपको तैयारी अभी से ही शुरू कर देनी चाहिए और जितना हो सके बुक से आपको पढ़ना चाहिए। तो Deled first semester exam कब होंगे? अभी जो है पंद्रह के आसपास, ठीक है, पंद्रह मार्च तक जो है इलेक्शन का काम निपटेगा। तो उसके बाद आपकी अभी काफ़ी सारे स्कूल कॉलेज ऐसे हैं जहां पर अभी स्टूडेंट्स की टीचिंग भी नहीं लगी है। एक महीना कम से कम टीचिंग में लगता है, एक महीना आपको टीचिंग करनी पड़ती है, उसके बाद ही जो है आपके एडमिट कार्ड आते हैं और फिर आपके एग्ज़ाम होते हैं। तो अभी तो, और दूसरी बात यूनिट टेस्ट की हम बात करते हैं, अभी काफ़ी सारे स्कूल में सिर्फ एक ही यूनिट टेस्ट हुआ है, ठीक है, एक ही यूनिट टेस्ट हुआ है, दूसरा तीसरा का भी पता नहीं है, इसलिए कम से कम दो या तीन तो यूनिट टेस्ट आपके होंगे। उसके बाद ही आपकी फिर टीचिंग होगी और फिर आपका जो है एडमिट कार्ड आएगा, डेट शीट वगैरह आएगी। तो मानकर चलिए फरवरी आपकी निकल चुकी है, मार्च चल रहा है, पंद्रह तक, तो पंद्रह मार्च तक आपके इलेक्शन का काम निपटेगा। उसके बाद कम से कम अभी सिलेबस भी पूरा नहीं हुआ है आपका। कब स्टार्ट हुआ था? नवंबर में। जी हाँ, नवंबर में जो है आपका सेशन स्टार्ट हुआ था, let start हुआ था इस बार, और आपका ये चलेगा अप्रैल तक। तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, छः महीने तो वैसे भी सेमेस्टर के होते हैं, तो अप्रैल तक तो कम से कम आपकी जो है पढ़ाई चलने वाली है, कम से कम अप्रैल तक आपकी पढ़ाई चलने वाली है। आप ये मानकर चलिए अगर आपके एग्ज़ाम होते हैं तो अप्रैल के एंड में, ठीक है, अप्रैल के एंड में, या फिर आपके होंगे मई के स्टार्टिंग में। मार्च में होने का या अप्रैल के स्टार्टिंग में एग्ज़ाम होने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, क्योंकि आपकी टीचिंग भी लगनी है और आपके एग्ज़ाम भी होने हैं। और दूसरी बात, ऑनलाइन क्लासेस चली हैं, कहीं पर ऑनलाइन भी नहीं चल पाई हैं कोविड की वजह से। अभी डेढ़ महीने के लिए स्कूल कॉलेज जो है बंद हो चुके थे, वहाँ पर बहुत इफेक्ट पड़ा है। तो आपके जो है एग्ज़ाम लेट होंगे, यकीन मानकर चलिए आपके संभावना जो है वो है मई की, ठीक है, मई की स्टार्टिंग या अप्रैल के एंड। आप अप्रैल के एंड में मानकर चलिए और तैयारी शुरू कर दीजिएगा। दूसरी बात हम करते हैं, क्या विद्यार्थी प्रमोट होंगे? क्या विद्यार्थी प्रमोट होंगे? अब विद्यार्थी के प्रमोट की बात जो है वो क्यों होती है? कोविड की वजह से।
कोविड की वजह से जो है प्रमोशन होता है, लेकिन अब तो ओमिक्रॉन भी चला गया और अब कोविड के ऐसे केसेस भी नहीं आ रहे हैं। लेकिन हाँ, अगर फ्यूचर में अगर कोविड के केसेस आने, कोई चौथी लहर अगर आती है, चौथी वेव कोविड की, तो आपके एग्ज़ाम जो है प्रमोट आप हो सकते हैं। अदरवाइज़ कोई चांस तो है नहीं प्रमोट होने का, और प्रमोट होने की उम्मीद तो बहुत कम है, क्योंकि मान लो केसेस बढ़ते हैं, लेकिन जो आपका btc है मतलब DElEd, उसमें आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन तो बहुत ही ना के बराबर होते हैं, वहाँ पर आपको लिखना पड़ता है और फिर ऑनलाइन में तो लिखने में बहुत दिक्कत होगी, इसलिए आपके एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन ही होंगे, चाहे केसेस कोविड के आए या ना ना आए। दूसरी बात हम बात करते हैं, तीसरी बात, तैयारी कैसे करें, बुक से या सीरीज़ से। देखिए, आपको अगर बात बता दूं मैं, अगर आपको सिर्फ एग्ज़ाम में नंबर ही लेकर आना है, सिर्फ आपको पास ही होना है, तो आप सीरीज़ से कर लीजिएगा, वही एग्ज़ाम से चार पाँच दिन पहले पढ़िए और आप आराम से पास हो सकते हैं। वही पच्चीस में से कम से कम आप पंद्रह या सोलह नंबर आराम से लेकर आ सकते हैं सीरीज़ से पढ़कर। लेकिन अगर आपको अच्छी परसेंटेज चाहिए और अगर आप चाहते हैं कि आप DElEd को सीरियसली पढ़ें और आप यूपी टेट और एस टेट यानी कि सुपर टेट जो अध्यापक का एग्ज़ाम होता है भर्ती का, उसको आप का टारगेट अभी से ही आप उसकी तैयारी करना चाहते हैं, तो आप बुक से पढ़िए, क्योंकि बुक में जो है बहुत ज़्यादा डीपली दिया होता है। और अगर आप बुक से पढ़ लेते हैं तो आपको यूपी टेट और सुपर टेट में बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ेगी। ठीक है, आपको अगर आप बुक से पढ़ते हैं तो आपको यूपी टेट और सुपर टेट में बहुत ही कम मेहनत करनी पड़ेगी और आपके एग्ज़ाम में अच्छे नंबर आएंगे और आपके जो DElEd का जो मार्कशीट होगी उसमें भी आपके अच्छे नंबर आएंगे। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप बुक से पढ़िए, लेकिन अगर आप जॉब वगैरह करते हैं, आपके पास टाइम बहुत ही कम है, तो फिर मजबूरी में आप ये पढ़ सकते हैं सीरीज़ को, अदरवाइज़ मैं बुक को प्रेफर करूँगा। और तैयारी के लिए हमारे चैनल को Rksingh Study Centre को सब्सक्राइब कीजिएगा। UP DElEd की फ्री तैयारी यहाँ पर कराई जाती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.